ये इतना बज़डार मीठा क्या है? रफान पुक्सल चैली मेरी ममी कहती है कि इससे अच्छा मीचा और कोई नहीं क्यूंकि और, और, और अम्मी अम्मी आपको पता है कि रफान चैली के एक पैकेट से चार लोगों के लिए चैली बनती है और, इसकी बहुत सब्सक्राइब उस बदल बदल के साथ से है और, इसे फ्रूट, क्रीम, कस्टर्ड और बहुत से चीज़ों के साथ भी खाये जा सकता है और, और, और अच्छा बबा, अच्छा, कल से हम भी रफान चैली ही बनाएंगे खुश, अम्मी आप से नसरीन रफान जैली के सिश्टहार को देख कर बताईए कि क्या आप अपने बच्पन के उस दौर में नहीं पहुंच गए जब टीवी देखना हमारी जिन्दगी का सबसे महंगा शौक होता था जब हजारों चैनल्स के बजाए टीवी पर सिर्फ एक ही चैनल आता था और वो था पी टीवी प्लतलून के पोंच़ा भी लीरो लीरा मुझे और प्लतलून लेके दें ऐसे जैनलों वाली प्लतलूनों का तो फंचना है ये प्रेजन्ट किया है मुझे बेगम नसीर ने ये प्रेजन्ट नहीं है कालक मल दिया उसने मेरे मूँ पर ये वो दोर था जब स्कूल जाते वक्त हमारी सुबह का आगास चाचा जी के प्रोग्राम से होता था जिसमें तीन मिनट का काटून देखने के लिए हम स्कूल वैन के लेट आने की दौाइयों मांगते थी आज हम आपको एक बार फिर से पी टी वी की भूली बिसरी यादों की सेर पर लेकर जाने वाले हैं लेकिन बच्पन की यादों में खोने से पहले पूरे होश औ हवास में हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलेगा तो चलें यादों की खुबसूरत लमहाद की सेर पर निकलते हैं इस वीडियो में हम सबसे पहले आपके लिए लेकर आए हैं डेंटॉनिक का ये एड जिसे आज भी देखकर हमारे दान्तों की चमक तेज हो जाती है डेंटॉनिक की इस एड के बाद आपको दिखाते हैं कैंडी बिसकिट का ये एड बहुत मज़ेदार कैंडी में वो खास बात है जो किसी और में कहा नवे की दहाई का दौर एक सादा दौर था जिन दिनों न्यूस बुलिटन में भी सादकी नजर आती थी आप जिनको नहीं मालूम वो ये न्यूस बुलिटन देख लें बिसमिल्ला रख्मान ररहीम असलाम आले कुम्त ने बैनस सुबाई राप्त कमेटी के मशवरे से फैसला किया है कि कमेटी ने जराइन पेशा अफराद की गरिफतारी गंदुम के दरामद और मुक्तलिफ शुबों में बैनस सुबाई राप्ते को मजीद मौसिर बनाने के बारे में आहम फैसले किये वजिर आजम ने कहा है कि पाकिस्तान और भारत को अलाके में अमन और राष्टी की फज़ा बरकरार रखने के लिए काम करना चाहिए एवरी डे का ये इश्तिहार वाकई में आज तक हमारे पसंदीदा इश्तिहारात में टॉप पर ही आता है एक अप चाहिए ये लिए मसा जो खाता है प्यार हो जाता है फिर से एवरी डेयर मसा जो लाता है चाहिए एवरी डेयर तुम्ही मेरा प्यार एवरी डेयर अब इसके बाद आपको दिखाते हैं जीरा बिसकिट्स का ये यादगार इश्तिहार क्या आपका कोई दोस भी जादा बाते करता है अगर हां तो शायद आपको बटर स्कॉच का ये इस्तिहार याद नहीं हमारी इस लिस्ट पर अगला नंबर है कैंडी लैंड की नाव चोकलेट का वहां से गम लगा के उड़ गए बस को प्लेट नाव सबसे अच्छी चोकलेट खाओ वो वक्त पे क्या वक्त था जब टीवी पर जिर्फ पी टीवी और जिंदेगी इंतहाई सादा होती थी जहां शोर शराबा बिलकुल नहीं था हमारी लिस्ट में ये अगला इश्टिहार आपको किसी टाइम मशीन की तरह आपके बच्पन में पहुँचा देगा बता दो ना नासबान मसाला तो नासबान मसाला जिसे खाई बहाने महाने से सब फुश होते हैं जिसे को खाने से सब अपनी जेवों में रखते हैं सबही जीसे लखियों में किलाते हैं सबही जीसे जो है सब को पसंद मेरी मुच्छी में बनत है क्या बता तो नमू कभी कभी तो इश्टहारात ऐसे बनाए जाते जो किसी फिल्मी सीन की तरह नज़रा आते थे हमारी लिस्ट में ये अगला एड़ शाहिद इतना ज़्यदा पुराने नहीं लेकिन आज भी ये हमारे बच्पन की यादों से जुड़ा हुआ है कुफर साथ ये ममी है आपकी यजारों साल से इसी तरह अब दी नीन सो रही है तो लोग कुछ भी को ये नहीं उठेगी अच्छा देखते हैं तुम्हें पता है यूफोन से अब सिफ दो रुपे नानवे पहसे में तरें चितनी मर्जी लंबी कॉल तो ममी से बात करो ना बोलो बेता इससे नहीं मेरी ममी से तो नाजरीन क्या आप भी टाइम मशीन के बगार ही कुछ देर के लिए अपने बच्पन में पहुंच गए थे नीचे कमेंट पॉक्स में जरूर बताईएगा पी टी वी की भूली बस्रियादों के पहले पार्स देखने के लिए आपकी स्क्रीन पर नजर आने वाले लिंक्स पर क्लिक करके आप देख सकते हैं वीडियो अगर पसंद आई हो तो इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए मिलते हैं आप से किसी और दिल्चस्प टॉपिक के साथ तब तक के लिए अपना धेर सारा ख्याल रखिएगा अलाहाफ़ज